हेला एवरिवन मैं हुरी तुव्यास आज हम आपके लेकर आए हैं बहुत ही चटा केदार रेसिपी आज हम बनाने वाले हैं चना कोगले इसके लिए हमने इस तरह से बड़े वाले चने लिए हैं इन चनों को हमने 6000 गंटे के लिए चैसे पानी में भी को दिया था उसके बाद हमने इनको वाल किया है आप देख सकते हैं जब भी आप चनों को वाल करें इस तरह से वाल होना चाहिए वोईल करने के बाद इनको ठंडा करें जब आप इन चनों को हाथ से दबाए तो यह हलके से दबना चाहिए अब हम इन चनों के लिए मसाला तयार करेंगे हम इसमें बजार के मसाले का यूज नहीं करेंगे सबसे पहले हम मेक्सिके चाहर में चोटी चमस से आदी चमस लाल मिर्च पाउडर आदी चमस जीरा पाउडर चोटी चमस से आदी चमस हम इसमे दनिया पाउडर डालेंगे चोटी चमस से आदी चमस चाली पाउडर चोटी चमस से आदी चमस काला नमक चोटी चमस से आदी चमस काली मिर्च पाउडर चोटी चमस से आदी चमस नमक दो चुटकी हिंग एक चमस सकर जिससे सभी मसालों का टेस्ट बैलन्स हो जाता है अब हम इन सभी को अच्छा से ग्रैंड कर लेंगे जिससे सारे मसाले आपस में अच्छे से मिल जाएंगी और यह सब भी बारिक हो जाएंगे आप देख सकते हैं हमने सभी मसालों का अच्छे से फाइन पाउडर बना लिया है अब हम इस मसाले को एक पलेट में अलग निकाल लेंगे इस तरह से मसाला पना कर भी आप अपने पाई स्टोर करके रख सकते हैं जब भी आपका कुछ चट पड़ा काने का मानू इस मसाले को डाल सकते हैं अब हम चनों को फ्राई करने के लिए कड़ाए में ओईल लेंगे ओईल हमारा मीडियम गरम होना चाहिए ज्यादा होट ओईल में हम इनको फ्राई नहीं करेंगे चनों को इस तरह से ज़ारी पे रखते हुए हम धीरे से सभी चनों को ओईल में डाल देंगे चनों में हलकी सी नमी रहती है इससे तेल के चीटे भी उड़ सकते हैं इस बात का आप इससे द्यान रखे गेस को हम मीडियम करते हुए चनों को बहुत ही अच्छा से रोस्ट करना है अब हम एक चोटी चमच से चनों की साइट चंच कर देंगे इन चनों को फ्राय होने में जैसे साथ नीट लग सकते हैं इस तरह की रैसे भी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें जैसे चनों को हाथ से दबाते हैं वो अच्छा से भी करना चाहिए उस कंडिसन में आप समझा हια से फ्राय हो चुके है चने अच्छा से फ्राय हो चुके हैं अब आम इन को ओयल स्थ अलग निकाल लेंगे आप देख सकते हैं चने का कलर हलका सा लाइट को लर्न ब्राउन हुआ है इससे जादा यदि हम इनको फ्राइ करेंगे तो यह बहुत दिक कड़क हो जाएंगे अभी यह चने बहुत दिक क्रिस्पी है अब हम इन सभी चनों को इस तरह से ओल से अलग निकाल लेंगे अब हम इन सभी गर्मा गर्म चनों में बनायवा मसाला डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके मसाला डालेंगे जितने मसाले किसमें जर्वत है आप उतना ही मसाला डालें मसाला चनों में अच्छा से मिक्स करना है आप हम इन कर्मा करम चनों को सर्व करेंगे ये चन्ने खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं एक बार जब आप इन चन्नों को टेस्टी करेंगे तो I hope कि आप इनको बारवर बनाना पसंद करेंगे इन कोगले चन्नों को एक बार आप घर पे ट्राई करें और हमें कमेंट्स करना ना भूलें हम आपसे फिर मिलते हैं एक नए चुटा के दार रेसिपी वीडियो के साथ बाई टैंक यू